नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी एक हार्ट टचिंग स्टोरी है। छोटे लोग दस बजने को आए और ये सगुना की बच्ची अभी तक इसका कोई पता नहीं। महारानी मेरा फ़ोन भी नहीं उठा रही है, ज़रूर इधर उधर काम करके पैसा बना रही होगी। आज आए तो सही, खबर लेती हूँ फिर। अपनी काम वाली पे गुस्से से भुनभुनाती हुई रजनी बार बार घड़ी की तरफ़ देखते जा रही थी। तभी कॉल बेल बजी तो उसने उठ के दरवाज़ा खोला। पसीने से लथपथ सगुना खड़ी थी। दीदी, वो क्या है? सगुना ने कहना चाहा, लेकिन रजनी उस पर फट पड़ी। आज तो तेरा कोई बहाना नहीं सुनूँगी। सब समझती हो, तुम छोटे लोग एक नंबर के लालची होते हो। तुम लोगों को कितना भी करके दो, लेकिन कभी अपने नहीं होंगे, नमक हराम कहीं के। कहते कहते वो रुक गई जब अपने बेटे और पति के माथे पे और हाथ पे पट्टियाँ बंधी देखी। वो दोनों सगुना के पीछे पीछे ही आए थे। उसके मुँह से चीख निकल पड़ी, अरे ये सब कैसे हुआ? आप तो स्कूल जा रहे थे। अरे सगुना, तू खड़ी खड़ी क्या देख रही है? जा फ्रीजर से बर्फ़ निकाल कर ला और सुन, गीजर से गर्म पानी भी ले आना। कितना खून बह गया है। कहकर बेटे को गोद में बिठा के हाथ पे लगे रक्त को पोंछते हुए पूछने लगी, ये सब कैसे हो गया? रजनी के पति ने बताया, हम घर से निकले ही थे कि स्कूटी का पिछला पहिया पंचर हो गया और स्कूटी को मैकेनिक के हवाले करके हम ऑटो का इंतजार कर रहे थे कि तेजी से आई एक बाइक ने हमें टक्कर मारी और निकल गई। उसी समय सगुना यहाँ आ रही थी। हमें सड़क पे पड़े देखी तो दौड़ कर आई और एक ऑटो में बिठा के हमें हॉस्पिटल ले गई। डॉक्टर तो एक्सीडेंट केस के हाथ भी नहीं लगा रहे थे, पर तुम्हारी सगुना तो उनसे भिड़ गई और बोली, अब कानून है, इससे पहले इलाज करेंगे फिर पुलिस जांच होगी। सच कहता हूँ रजनी, उस समय सगुना ना होती ना जाने क्या हो। इतने में सगुना बर्फ़ की थैली लेकर आ गई और उसे देते हुए बोली, दीदी लीजिए बर्फ़, साहब जी को घुटने में ज़्यादा चोट लगी है। आप रजनी सगुना का हाथ पकड़ के बोली, सगुना मुझे माफ़ कर दो, तूने इनकी जान बचाई और मैंने thanks कहने के बजाय तुम्हें ही खरी खोटी सुना दिया, तेरा एहसान मैं कैसे। कहते कहते वो रो पड़ी। सगुना उसके आंसुओं को पोंछते हुए बोली, नहीं दीदी, एहसान कैसा, ऐसे ही मेरा एक दिन आदमी भी बेटे को स्कूल छोड़ने जा रहा था, ट्रक ने टक्कर मार दी, किसी ने भी मदद नहीं की। दीदी बहुत खून बह गया और मेरे जाते जाते दीदी सब ख़त्म। उसके मुन्ने को हमने हम अपने बदलू बबलू में ही देख लेते हैं। अब बूढ़े सास ससुर की खातिर काम करने निकली हूँ तो रिश्तेदारों से लेकर मोहल्ले वाले ने क्या कुछ नहीं सुनाया दीदी, आपने तो हमें बहुत प्यार दिया है। फिर उसने आपकी बातों का क्या कहते हुए भावुक हो गई। मुस्कुराते हुए वह रजनी के बेटे को पुचकारने लगी, अभी भी दर्द हो रहा है मेरे मुन्ने को। रजनी उसे अल्पक देखती रह गई। ये छोटे लोग बड़ा काम करके जताते भी नहीं और हम बड़े लोग। आज तो सगुना के सामने बहुत ही छोटा महसूस कर रही थी रजनी। आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।